नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे एग्जाम या इंटरव्यू देने से पहले क्यों हो जाता है पेट खराब, तो इसकी वजह क्या? आपने कोई फैसला लेने से पहले पेट में गुदगुदी महसूस की है या फिर प्रेजेंटेशन से पहले मितली का एहसास हुआ है? ऐसा होना बहुत ही सामान्य बात है। जब भी हम किसी नई चीज की शुरुआत करने की कोशिश करते हैं या परीक्षा या इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो पेट में अजीब सी हलचल हो जाती है। कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारा ब्रेन सीधे तौर पर हमारे आंत से जुड़ा हुआ होता है। डॉक्टर्स के अनुसार तनाव और चिंता आंत के काम पर बुरा असर डालता है। इससे व्यक्ति की भूख भी कम हो जाती है और पेट भी फूलने लगता है। इन लक्षणों पर उन लोगों को सबसे ज्यादा ध्यान देना चाहिए जो अक्सर ही चिंता में रहते हैं। आज हम आपको डाइजेशन के कुछ लक्षणों के बारे में बताएंगे जिनसे ऐसे संकेतों के बारे में आप जल्दी से जल्दी जान पाएं। सबसे पहले ज्यादा घबराहट से हो सकता है डायरिया। स्ट्रेस हार्मोन तनाव बढ़ाने का कारण है। ये बड़ी आंत में मोटर फंक्शन को तेज कर देता है, जिससे डायरिया की संभावना बढ़ती है। इससे एंजाइटी डायरिया भी कहा जाता है, जो आंत और ब्रेन के बीच के कनेक्शन के कारण होता है। इसके साथ ही अपच होने पर भी शरीर में कुछ हार्मोन और केमिकल रिलीज होता है जो आपके पाचन तंत्र में प्रवेश करके पाचन को बाधित कर देता है, एंटीबॉडी प्रोडक्शन को कम भी कर देता है, जिससे अपच और मितली का एहसास होता है। इसके साथ ही अगर हमारा मुंह सूखने लगता है तो सबसे ज्यादा उन लोगों का होता है जो सबसे ज्यादा स्ट्रेस में होते हैं, जिसकी वजह से नर्व सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। इस कारण लार बनने की प्रक्रिया भी धीमी पड़ जाती है और हमारा मुंह सूखने लगता है। मानसिक और आंत के स्वास्थ्य से सुधार के लिए हमें क्या करना चाहिए? यदि आप बढ़ते तनाव और चिंता के साथ लगातार पेट से जुड़ी समस्या का अनुभव कर रहे हैं तो लक्षणों से निपटने के लिए आप शरीर और दिमाग के लिए कई चीजों कर सकते हैं। स्वस्थ आहार लें, सबसे ज्यादा प्रोसेस्ड और चीनी वाले चीजों से दूर रहिए। इसकी जगह फल, सब्जी, प्रोबायोटिक्स और फाइबर से भरपूर खाने को अपने सेवन में लीजिए। ये सभी चीजें आंत से गुड बैक्टीरिया को बनाने में मदद करता है और आपकी बॉडी के लिए भी बहुत ज्यादा हेल्दी रहता है। इसलिए सबसे ज्यादा हेल्दी फूड को ही अपने सेवन में लीजिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे health tips के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।